तो सबसे बड़ी अपडेट बिग बॉस के मंच से और Weekend Ka Vaar पे शूटिंग से पहले ही एक Weekend Ka Vaar देखने को मिला है और वो Weekend Ka Vaar कर दिया है, कहीं ना कहीं क्लास लगा दी है अपने वीडियो पे ब्लॉग द्वारा Elvish Yadav ने और कई लोगों को लपेटे में लिया है। एजाज खान को तो वो ले ही रहे हैं, जीरो सेवन को भी ले रहे हैं और वहां पे उनका मजाक बना रहे हैं अदनान शेख का। लेकिन उन्होंने अपने ब्लॉग के अंदर, वीडियो के अंदर जो बात कही है ना, साई केतन फैंस के लिए वो अच्छी खबर नहीं है। तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें। तो Elvish Yadav ने अपने वीडियो द्वारा Weekend Ka Vaar से पहले एक वार कर दिया साई केतन पे और कहा है कि ये ड्रामेबाज है, एक्ट कर रहा है, शर्ट के बटन फाड़ के शर्ट तो फेंक सकता है लेकिन माइक नहीं उतारता क्योंकि आवाज तो जाना जरूरी थी ना। और जिस हिसाब से हाथ उठा रहे हैं, धक्का मुक्की कर रहे हैं, मेकर्स उन्हें नहीं रोक रहे साई केतन को, तो साई केतन को बता दे कि भैया इसके बाद भी दुनिया है। मतलब ये क्या था, मतलब Elvish Yadav लगातार बचाव में तो आ ही रहे हैं, लेकिन जो कंटेस्टेंट घर के अंदर खेल रहे हैं और जो भी फाइट कर रहा है लवकेश कटारिया से, उनके अगेंस्ट भी अपनी प्रतिक्रिया रखते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे उन्होंने कह दिया कि भैया जैसे ही बिग बॉस खत्म होगा हम अभी भी दो तीन दिन यहाँ बिग रुकेंगे, बॉम्बे में रुकेंगे और जिस जिसने भी हाथ उठाने की कोशिश करी है, जैसा वो इशारों इशारों में कर रहे थे इशारा कि साई केतन को लेके कि साई केतन ने जो गलती करी है वो गलती करी है, वो एक तरीके से बोल जाते हैं जो वो कहना चाहते हैं, शब्दों को थोड़ा सा रोक लेते हैं और जो भारीपन होता है वो बता के कहीं ना कहीं अपने फैंस तक पहुंचा ही देते हैं कि भैया साई केतन ने बहुत बड़ी गलती कर दी है हाथ उठा के लवकेश कटारिया पे। तो क्या Weekend Ka Vaar से पहले ये कुछ एक टीजर था जिसके कारण वो बताना चाह रहे हैं कि इस बारी बहुत तगड़ा Weekend Ka Vaar आपको देखने को मिलेगा और घर के अंदर, और जब वो अनिल सर के साथ स्टेज पे भी रहेंगे तो वो किन किन की क्लास लगाएंगे। तो दिख रहा है कि वो अच्छा अभी भी Armaan का नाम नहीं ले रहे। मुझे अभी तक ये समझ नहीं आ रहा कि साई केतन की फाइट हुई वो तो फाइट हो गई थी अदनान के साथ उनकी पुरानी है, लेकिन जो Armaan मलिक लगातार लवकेश कटारिया को टारगेट कर रही है और सबसे ज्यादा घर के अंदर Armaan मलिक की Elvish की पोल पट्टी और जो भी उनके बाहर की है कि वो उनके कंटेंट भी कहते हैं कि बेकार बनाते हैं, कोई सिंगर भी नहीं है, ये अपने दोस्त के दम पे उछल रहा है। तो अभी तक किसी भी ब्लॉक में Armaan मलिक के लिए Elvish Yadav कुछ कहते क्यों नहीं दिख रहे? ये एक बड़ा सवाल है, इसके पीछे क्या है? प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं। थोड़ी देर में करते हैं लाइव स्टार्ट। Weekend Ka Vaar से पहले Elvish का वार आ चुका उनके ब्लॉग द्वारा। साई केतन।